भारत सरकार पिछले आठ वर्षों से क्रिशिक शेत्र को आधुनिक और मिहनत कश किसानों को सशक्त और खुशहाल बनाने के लिए ठोस कदम उठा रही है। इसी कड़ी में एक महत्वा पूर्ण पहल के तहट आज से देश में जिलास्तर पर शुरू होने वाले 600 प्रधानमत्री किसान सम्रिधी केंद्रों के माध्यम से किसानों को सारी सुविधाएं एक ही छत के नीचे उचे दाम पर उपलब्ध हो सकेंगी। इन सुविधाओं में मुख्य रूप से विभिन्न प्रकार की खा दें। बीज, कीट नाशक, मशीनरी के साथ क्रिशी संबंधी अन्य सुविधाएं जैसे की मिट्टी परीक्षण एवं बीज परीक्षण की सुविधाएं भी एक ही स्थान पर उपलब्ध होंगी। इन केंद्रों पर भारतिय वज्ञानी को द्वारा विश्व में पहली बार विकसित किया गया नैनो यूरिया भी मिल सकेगा। आधुनिक क्रिशी ड्रोन तक सभी उपलब्ध रहेंगे, जिसे खेती की जरूरतों के लिए किसान साथ ही आसानी से किराय पर ले सकेंगे या खरीद सकेंगे। किसानों को इन समरिधी केंद्रों पर बहतर कृषी पद्धतियों के बारे में भी जानकारी दी जाएगी और कृषी संबंधी सरकारी योजनाओं के बारे में भी जागरो किया जाएगा इसी प्रकार भारतिय जन उर्वरक परियोचना के एक देश एक उर्वरक नारे के तहत देश में उर्वरकों की बहतर उपलब्धता सुनश्चित करने के लिए अब उर्वरक एक ही ब्रेंड यानि की भारत ब्रेंड में ही किसानों को उपलब्ध कराए जाएंगे अब किसानों को किसे विशेश प्रकार के ब्रैंट की खाद का इंतिजार नहीं करना पड़ेगा क्योंकि भारत ब्रैंट की खाद सभी प्रधानमंत्री कृषी समरिधी केंद्रों पर सही समय पर उपलब्ध रहेगी भारत सरकार के इन सभी प्रयासों के पीछे एक ही लक्ष है कि हमारे अन्न दाता लगातार सशक्त, सम्रिध और आत्म निर्भर बने